अपनी चाल आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्टन हमारे यूट्उब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके सान आचारी धर्मेंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल या राशीफल है दो फरवरी 2022 बुद्धुवार का दिन है माग माहा के शुकलपक्ष की प्रतिपदाति थी है इस दिन से गुप्त नवरात्री आरंब होगी गुप्त नवरात्री का पहला दिन रहेगा अगर आप गुप्त नवरात्री की अधिक जानकारी प्राप्त करना चाते हैं या फिर गुप्त नवरात्री की कठा का स्रबन करना चाते हैं तो हमारे चेनल पर हमने आपके लिए अन्य वीडियो प्रस्थुत किया है। उनको आप जरूर देखेगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो सबसे पहले आपको और आपके पूरे परिवार को गुप्त निवरात्री महापर्व की बहुत बहुत शुपकामनाय और बढ़ाया। धनिष्ठा नामक नक्षत्र होगा तथा मकर एवं कुम राशी में टंद्रमा बिराजित रहेंगे। दिशासूल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में रहेंगे। इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा। अगर किसी कारण वस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत जड़ा अवश्यक हो तो धनिया खाकर के यात्रा आरंब कर सकते हैं। अहरा धनिया, सूखा धनिया या फिर धने की डाल। राहुकाल जो की दो पहर बारा बज़े से शुरू होकर के एक बच के तीस मिनिट तक रहेगा। राहुकाल के दोरान कोई भी शुबिया मैंगली कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए। हलाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने खृत्र के पंचांग अथवा के लेंडर के अनुसार कर सकते हैं। क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है। दैनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की मकर राशी में वहीं चंद्रमा मकर एवं कुम्भ दो राशियों में विराजित रहेंगे। देन इनके लिलाप प्रसिद्ध होगा। इस्थाई संपती प्रापर्टी के लेंदेन संबंदी कुछ लाबदायक योजनाएं बनेगी। घर के भदलाव संबंदी विशय पर भी मातुपूर्ण चर्चा होगी। रुके होए अटके होए काम पूरे होंगे। अधिकतर समय मन और अंजन तथा परिवार के साथ मोज मस्ती संबंदी गती विधियों में व्यतीत होगा। और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की, जीवन को सकारात्मक नजरिय से समझने की कोशिश करे। इससे आपके अंदर चल रही कई गलत फेमिया सुलच जाएगी। धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बरता विश्वास भी आपको शांती और मांसिक सुख प्रदान करेगा। बच्चों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है। इसलिए फालतू की गतिविधियों से अपना ध्यान ठाए। किसी नजदी की मित्रे या रिस्तेदार से मामूली बात को लेकर के वैचारिक मदवेद उत्पन हो सकते हैं। इसलिए किसी भी बात को ज़्यादा तूल न दे। और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप सफेद रंग की कोई भी मीठी वस्तू जैसे मिस्री या शकर खाकर के घर से निकलते हैं। तो आप का देन शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक छे होगा। भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा। अब हम बात करते हैं मितुन राशी की घर में रिष्टदारों का या महमानों का आगमन होगा तथा आपसे विचारों का आधान प्रदान घर के वाटावरन को खुश्चनुमा बनाएगा अपने महतुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे युवाओं को आपसी वारता लाप से अपनी किसी समस्या का समाधान मिल जाएगा बच्चों पर कठोर नियंतर न रख करके मित्रवत व्यभार रखे इससे आसानीशे वे अपनी समस्याओं के आपके साथ शेयर कर पाएंगे और उपाई के रूप में हरी सबजी का दान करना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं करकराशीगी मनोरंजन और हास परिहास में आपका समय वितित होगा हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्तता बनी रहेगी बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्म इश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तू के खोने या चोरी होने की संभावना है किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करे और अपनी वस्तूओं को सम्हाल कर रखे ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप लड़ू चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग पीला होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पारिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वजह से आप सम्मानित होंगे कोई आर्थिक परिशानी होने से आपके मित्र आपकी मदद के लिए ततपर रहेंगे परंतु कभी-कभी आपके विचारों में बहुत अधिक वहम वा संक्रिनता परिवार के लोगों के लिए परिशानी का कारण बन सकती है इसलिए अपने व्यवहार व विचारों में लचीलापन बना कर रखना अति आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक लौंग या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की किसी समयच से भी संस्था में आपका विशेस योगदान रहेगा जिस कारण आपको मान सम्मान व यश भी प्राप्ती होगी आपके अपनी व्यक्तिगत काम काफी हद तक सुचारू रूप से संपन होते जाएंगे अटके हुए रुके हुए काम भी आपके पूर्ण हो जाएंगे रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त हो सकता है कोई अचानक ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिसका बहुत दिनों से इंतजार था उस कारण से परिवार में अच्छी खुशियां व्याप्त होगी और किसी अंजान व्यक्ति के विवाद में बिलकुल न पड़े क्योंकि उसकी वज़े से आपको परिशानिया उत्पन न हो सकती है उपाई के रूप में भर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मिठी वस्तु खा कर निकलते हैं तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज किसी भी गती विधी में दिल के बजाए दिमाग से काम लेना आपके लिए अधिक फायदेबन साबित होगा निकट संबंधियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन हो सकता है काम की अधिक्ता की वज़े से स्वभाव में चिर्चडापन रहेगा जिसका असर परिवार की विवस्था को खराप कर सकता है अपने स्वभाव को सकारात्मक बनाए रखने के लिए आपको पॉजेटिविटी बहुत आवश्यक होगी तथा सकारात्मक लोगों के साथ चर्चा करेंगे तो निश्चे ही आपके स्वभाव में एक सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और उपाई के रूप में भैवान विश्णूजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासी की घर के बड़े बुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा उनके अनुभवों को आत्म साथ करना आपके जीवन को कुछ सकारत्मक पहलियों से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशासित तथा आज्याकारी रहेंगे स्वास्त में हल्की पुल की परिशानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे परिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थिति में सुधार होगा, धनलाब होगा, नए काम की आप योजना बनाएंगे तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके पड़ेवे हैं, उनमें भी आपको सुधार महसूस होगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को दूद का या दही का दान आप करेंगे तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की, राजनेतिक गति विजियों से जुड़े मित्र आपके लिए बहत्वपूर्ण साबित होगे तथा उनके साथ लाबदायक मुद्दो पर विचार विमर्श होगा, समय का भरपूर फाइदा उठाए, मरोरंजन संबंदी कारियों में आपका समय बेतित होगा, अपने व्यक्तिगत कारियों में किसी बहारी व्यक्ति को शामिल न करे कोई आपकी गती विधियों का नाजाईस फाइदा उठा कर आपको नुकसान पहुचा सकता है, बच्चों की गती विधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में यदि आप भगवान विश्नु जी के मंदिर मे कैसर या हल्दी चड़ाएंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भगशाली अंक दो होगा, भगशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते हैं मकर राशी की, सामाजिक कारिकरताओं के साथ उनकी गती विधियों में पूरा सहयोग करना आपको मह तो पूर्ण मुकाम हासिल करवाएगा, आपके व्यक्तित्व के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे, कहीं से कोई ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुशियों का माहौल निर्मित होगा, कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से पहले पु गिशाली रंग आपका हरा होगा, अब हम बात करते हैं कुम्पराशी की, अपना अधिक्तम समय आप अपने घर के अठके हुए रुके हुए कारियों में व्यतित करेंगे, इस्थाई संपत्ती भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन्न हो जाएंगे, घर परि कोई चिंता आपको परिशान करेगी, कोई खुशकबरी ऐसी मिलने वाली है, जिससे आपकी चिंताएं लगभख समाप्त हो जाएगी, उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आ अगिशारी रंग आपका जामूनी होगा, अब हम बात करते हैं मीन राशी की, आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतित होगा, और घर की सुक्सुविधा संबद्धी कार ये भी आपके पूर्ण हो जाएंगे, अधिक समय आप जो है अपने क्रिया क लापों में व्यतित करेंगे, रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे, भावनात्मक संबंद और अधिक मजबूत होगे, आपकी जो शंकालू या जित की प्रबत्ती है, उसको परिवर्तन करना चाहिए, थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में छट के उपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, और आपका भागिशाली अंक एक होगा, भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा, तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी भल और उनको करने वाले उपाई तर्था भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं, हमारी इस ग्यान वर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा, लाइक करिएगा, कमिन करिएगा, और यदि अभी तक आपने की समय सब्सक्राइब अवश्कर लीजे आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद